दोस्तों काफी संदार भरती आ चुकी है EMS Bhopal के तरब से आपको बता दे EMS Bhopal के द्वारा Group C Aster की पर्मानेंट बहाली के लिए Official Notification जारी कर दिया है साथ हे साथ आपका ओनलाइन आवेदन करने का भी लिंक एक्टिब कर दिया गया है आप सभी Candidate इसके लिए Apply कर सकते हैं इससे जूरी पूरी जनकारी आपको इनके Official Website पर जवाब आएंगे तो नीचे यहाँ पर आपको latest notification आपको यहाँ पर देखनों को मिलेगा यहाँ पर देखेंगे आप सताइस तारीक एडिट में एक notification आपको जारी किया गया है requirement for group C non faculty domain specific post on direct recruitment base at EMS Bhopal इस बाले link पर आपको क्लिक करना है आपके सामने इनका detail notification डाउनलोड होकर आ जाएगा जिसमें देखेंगे कुल मिलाकर कई सारे post है जैसे 26 अलग अलग प्रकार के post पर यह बहाली है और कुल मिलाकर काफी अच्छी खासे sitों पर यह बहाली पर के लिए आपकी होने वाली है 357 पदों पर जिसके क्लिए आप apply कर सकते हैं देखे हर post के लिए qualification अलग अलग है बाकी इसमें 10 भी पास है 12 भी पास है डिपलोमा किये हुए करजविशन किये हुए सब को यहाँ पर मौका दिये गए हैं आप अपने योगिता के अनुसार अलग अलग पोस्ट के लिए apply कर सकते हैं देखे apply की प पोस्ट के लिए apply करेंगे तो general OVCWS के लिए 1200 है SCST physical handicap के लिए 600 रुपे payment आपको online मद्धम से जमा करने होंगे qualification की बात करेंगे तो 13 नंबर पेज में जब आप आप आएंगे qualification के जनकारी दिया गया पोस्ट वाइज जैसे यहाँ पर देखे hospital attendant grade 3 का यह आपकी पोस्ट है ज बाते साथ certificate course in hospital services conducted by decognize organization से आपका certificate होनी चाहिए और desirable में बताएगा है कि आपके पास experience है तो apply कर सकते हैं नहीं है फिर भी desirable वाला जो qualification है आप पूरती नहीं भी करते फिर भी आप इसके लिए eligible होंगे age की बात करें तो 18 से 30 वर्स है तो इसी परकार lab attendant का यहाँ पर देखेंगे 10 प्लस 2 मांगा गया है और यहाँ पर आपकी age की जनकारी दी गई तो अलग-अलग post की जनकारी आपको यहाँ पर आकर देखना होगा जो आप notification डाउनलोड करकर समझ सकते हैं तो आईए जानते हैं इसके लिए आप apply कैसे करेंगे apply करने का direct link जो है इस video के description box में आपको उपलप्त करा दी गई है जिस पर click करेंगे direct इस link पर आजाएंगे यहाँ पर सबसे पहले आपको post चुनना होगा कि किस post के लिए आप apply करना चाहते हैं उसके बाद आपका जो भी first name होगा इस box में आप अपना first name डालेंगे और जो भी आपका surname होगा यहां पर आप फिल करेंगे पिता जी का जो भी नाम होगा आप यहाँ पर बताएंगे माता जी का नाम बताएंगे date of birth जो भी होगा यहाँ पर calendar मिलता है सबसे पहले आप अपने साल को यहाँ से चूनेंगे जो भी आपकी मन् परसन है जिनके साधी हुई ची डैवोस हो चुका है तो वैसे इस्तिति में आप इसनों में अपनी जनकारी को यहाँ पर बताएंगे बाकी आप अपना कैटेगरी बताएंगे किस कैटेगरी से आप बिलॉंग करते हैं उसके बाद नीचे आना है यहाँ पर एक्जाम जो आप परतिसत या उससे अधिक तो यहाँ पर एस करेंगे एस करेंगे तो बाकी की जनकारी आपसे पूछी जागी अगर नहीं है तो नो वाले बिकल पर क्लिक करेंगे एस करेंगे तो आपको टाइप बताना होगा किस टाइप क्या आप दिव्यांग है अगर आप दिव्यांग ह करें अनेता नो वाले विकल पर क्लिक करें सोलन नंबर में बताया गया है यदि आप सेंटरल गोवर्मेंट के अल्रेडी इंप्लॉय है तो उसकी जनकारी इसनों में आप बताएंगे जो कि अगर एक सर्विसमेंट कोई केनिडियेट है उनकी लिए होगा अगर आप यहां पर basis पर Central Government या state government का तीन सालों का अगर आपने जोब किया है तो यहां पर इसनों में जनकारी को फिल करेंगे विस नंबर कलो में पूछा गया है कि अगर आप defense person है और उसमें भी अगर दिव्यांग है तो वैसे इस्तिती में आप इसनों में जनकारी को बताएंगे विस नंबर कलो में बोला गया है यदि आप Central Government के civilian employer है तीन सार regular basis भे अगर आपने काम किया है तो इसनों में जनकारी को fill करेंगे बाइस नमबर कलो में बोला गया है court of luck के दुवारा आपको convicted किया गया है तो उसकी जनकारी इसनों में बताएंगे जो आपको बतानी होगी जैसे यहां पर जो भी पोस्ट आप चुनेंगे उसके लिए जो qualification चाहिए वह आपको यहां पर देखनों के मिलेगा इसमें कम से कम 10 भी चाहिए तो यहां पर तेंथ आपको बोला गया है तेंथ आपने पास आउट किया है या नहीं qualification को चुनेंगे और यहां पर subject में any चुनेंगे यहां पर passing year बतानी है total जो marks है वो बतानी है कि कितने का याम हुआ था उसमें आपको कितने प्राप्त हुए है वो बताएंगे percentage आपको देखनों के मिलेगा इसके अलाबे essential जो qualification चाहिए वो आपके पास है या नहीं है आप इसनों में जनकारी को बताएंगे digital qualification जो बोले गया है आपके पास है या नहीं है उसकी जनकारी इसनों में आप यहां पर बताएंगे बाकि आपका जो भी permanent address होगी आप यहां पर बताएंगे address 1 में अपना village लिख सकते है address 2 में post office लिख सकते हैं यहां से आप अपना state को चुनेंगे साथे साथ जो भी आपका जीला होगा उससे आप chain करेंगे pin code को डालेंगे correspondence permanent दोनों सेम है इस check box पे tick करेंगे दोनों fill हो जाएगा अलग-अलग है तो अलग-अलग जनकारी को fill करनी होगी बाकि mobile number email id डालना है आपको अपना photo डालनी है जो कि 20 से 100 के भी के बीच होगा इन बातों को ध्यान रखे गया jpg format में होगा signature 10 से 100 के भी के बीच में होगा जिससे आपको यहाँ पर upload करनी है photo signature upload करने के बात इस दोनों check box पे आपको tick करना है बाकि capture code को fill करना है नीचे आना है आपको declaration देनी है एक option मिलेगा आगे बढ़ेगा जिस पर click करना है अब आपके सामने cast होगा cast certificate को आपको upload करने की जरूरत होगी जिसका maximum size 1500 के भी में होगा jpg format में आपको यहाँ पर attach करना है और यहाँ से इसको upload कर देना है चुकि CST, OBC और EWS वाले candidate को देना होगा बाकि यहाँ पर आपने तेंथ की जो detail fill किया है इसके लिए जो भी आपके पास mark sit होगा उसे attach करेंगे और यहाँ से upload करेंगे नीचे आना है जो आपके पास post wise जो certificate मांगी जाएगी अगर आपे लागू होता है तो उससे आप यहाँ से ज payment यहाँ से ले सकते हैं option मिल लेगा proceed to payment का जिस पर आपको क्लिक करना है अब आपके सामने भी payment जब करने जाएंगे इस परकार एकीरा राजे का तो यहाँ पर हमेशा आपको send anyway पे क्लिक करना है ना कि आपको go back पे send anyway पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको payment gateway पे डिरेक करे हैं उससे आप यहाँ से चैन करेंगे payment करने के बाद इसका print निकालकर अपने पास सुरक्षित रख लेंगे बाकी की सारी जैनकारी इनके notification को एक बार डाउनलोड करकर आप जरूर रीट आउट करें जिसमें आपको syllabus की जैनकारी आपको पता चलेगा और आगे की जूभी आ बारे में भी जैनकारी आपको दे गई है बाके हमारा यह अपडेट अगर आपको पसंद आ हो तो इसे लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें इस परकार की लगातार अपडेट के लिए अभी कई सारे में आपकी बहाले चल रही है इस पर अल्रेडी हमने वीडियो बना दिया जैसे गोरकपूर एमस में चल रही है देवघर एमस में चल रही है तो इस वीडियो को भी देखर आप आगे की प्रोसस समझ सकते हैं धन्यवाद